हेलो।
हाँ रिंकेश।
क्या हाल भाई?
बस भाई बढ़िया, तू बता कैसा है?
बस मजा में भाई।
बता भाई।
अरे onpassive में क्या चल रहा है भाई?
onpassive में ठीक ठाक चल रहा है भाई, बढ़िया चल रहा है अभी तक तो यार।
अच्छा।
हाँ।
जब अपने जो oconnect नेक्स्ट वीक आने वाला है नया वर्जन तो इससे क्या अपने को Traffic मिल सकता है क्या?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। यार इनको पूरी उम्मीद है यार, इससे भी Traffic नहीं मिलेगा तो फिर Traffic मिलेगा कहाँ से मेरे भाई?
हाँ, वही तो वही तो।
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल, जब oconnect का जब नया रिलीज आ जाएगा, ठीक है, तब उसके बाद सारी चीजें मिलने की संभावना है भाई, ठीक है, क्योंकि यदि प्रोडक्ट में दम हुआ तो मेरे भाई यूजर्स क्या अपने आप अट्रैक्ट होगा और अपने आप पैकेज को सब्सक्राइब करेगा, ठीक है, और जब नया वर्जन आएगा तो वेल ऑब्वियस तू भी उस पैकेज को सब्सक्राइब करेगा, और उस पैकेज को सब्सक्राइब करने के लिए तेरे को पैसे की जरूरत भी पड़ेगी, तेरे वॉलेट में पैसा भी होना चाहिए।
जी। अच्छा। हाँ बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
तो वेल ऑब्वियस कंपनी कहीं ना कहीं बोनस कमीशन जो भी कुछ देगी तेरे वॉलेट में कुछ ना कुछ देगी।
अच्छा।
अब ये सिलसिला तो चलेगा नहीं रिंकू की एक्सटेंड पे एक्सटेंड कंपनी खेलती रहेगी, समझ रहा है?
अच्छा।
जो पिछले छह महीने से सिलसिला चल रहा है, तीन महीने का oconnect था उसको बढ़ा के छह महीने का हो गया वो, ठीक है।
जी।
अब शायद oconnect का जो कॉमर्शियल वर्जन आ जाएगा तब कंपनी का ये वाला जो सिलसिला चल रहा है एक्सटेंड पे एक्सटेंड, जो कंपनी दस दस दिन का खेल खेल रही है, ये शायद बंद हो जाए, ये बंद हो जाएगा, क्योंकि अब एक भी एक्सक्यूज नहीं बचेगा कंपनी के पास, एक भी बहाना नहीं बचेगा कि अब हम इस वजह से एक्सटेंड कर रहे हैं, समझ रहे हैं?
हाँ ये खत्म हो जाना चाहिए। हाँ हाँ बिल्कुल।
तो इस
हाँ अगर इसका ओ, oconnect का नया वर्जन आ जाएगा तो समझो मतलब श्री गणेश तो हो ही जाएगा।
हाँ मतलब बिल्कुल बिल्कुल रिंकू, oconnect का जब नया वर्जन आ जाएगा, जब श्री गणेश हो जाएगा, Traffic का श्री गणेश हो जाएगा, और जिन लोगों का विड्रॉल अटका पड़ा है उनका भी विड्रॉल मिलने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है।
हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल।
हालांकि Traffic से पहले विड्रॉल मिलेगा लोगों का, जिन लोगों ने विड्रॉल लगा रखा है फर्स्ट प्रायोरिटी रहेगी उन लोगों का विड्रॉल डिलीवर करने की, ठीक है। अभी विड्रॉल के बारे में अभी कुछ भी नहीं पता है, अभी विड्रॉल का क्या स्टेटस चल रहा है, लोगों के पास मेल आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, लोग अपने आप को वेरीफाई कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, कितने लोगों का विड्रॉल आया है, अभी इसके बारे में कुछ भी नहीं पता है।
ठीक है।
हालांकि बैंक के जरिए अभी तक एक भी फाउंडिंग मेंबर्स का विड्रॉल नहीं आया है, ठीक है। क्रिप्टो के जरिए कुछ लोगों का विड्रॉल आया है, वो भी सितंबर के महीने में ही आ गया था, मैंने तेरे को पहले भी बताया था।
हाँ।
तो रिंकू ओवरऑल यही है कि मेरे भाई onpassive की जो प्लानिंग है ना, बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्लानिंग पे onpassive काम कर रहा है। onpassive के प्रोडक्ट में दम है, ठीक है। तू अपनी सोच है ना उसको हंड्रेड परसेंट onpassive के लिए पॉजिटिव रख बस। onpassive की प्लानिंग अच्छी है, onpassive के प्रोडक्ट में दम है, onpassive में ट्रांसपेरेंसी है, मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि सब कुछ मतलब ऐसा कि आप लोगों को पता नहीं चल पाता हो, ऐसा कुछ है, ऐसा कुछ भी नहीं है, सब कुछ ट्रांसपेरेंसी है onpassive में। और onpassive का जो मिशन है ना मेरे भाई, वो बिल्कुल क्लियर है, इसका विजन भी क्लियर है, इसका मिशन भी क्लियर है, और अपना onpassive जो इसका टारगेट है उसके बहुत नजदीक पहुंच चुका है, ठीक है।
बिल्कुल।
तो तू बेफिक्र रह, बिंदास रह। onpassive जो है वो अपने जो कॉम्पिटिटर है उनसे बिल्कुल डिफरेंट है, जब इसका जब नया Oconnect आएगा, न्यू रिलीज़ होगा, तब देखना onpassive के जो प्रोडक्ट हैं, जो इसके कॉम्पिटिटर के जो प्रोडक्ट है, उनसे बिल्कुल डिफरेंट नज़र आएगा तुझे। हर सेगमेंट में डिफरेंट नज़र आएगा। इसकी जो कैपेसिटी रहेगी वो भी डिफरेंट रहेगी, इसके जो फीचर्स रहेंगे वो भी डिफरेंट रहेंगे, क्योंकि इसमें एआई फीचर्स डलने वाले हैं। जैसा मिस्टर ऐश्वर्या ने बोला कि onpassive का जो न्यू रिलीज़ आएगा वो एआई फीचर से लोडेड आएगा, ठीक है।
अच्छा।
तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखने को मिलेगी जो शायद कॉम्पिटिटर के पास अवेलेबल ना हो। और सबसे बड़ी बात क्या है कि रिंकू, onpassive के पास है ना एक स्ट्रॉन्ग टीम है, स्ट्रॉन्ग टेक्निकल टीम है onpassive के पास, और स्ट्रॉन्ग फाउंडिंग मेंबर्स की कम्युनिटी है onpassive के पास। यार एक बात सोच, जो कंपनी बन के तैयार नहीं हुई थी उससे पहले उस कंपनी के साथ चौदह लाख फाउंडिंग मेंबर जुड़ चुके, समझ रहे?
बिल्कुल।
तो ये कितना बड़ा अचीवमेंट है यार कि जब कंपनी ने अपने आ, मतलब कदम नहीं रखा, अपने बिज़नेस लाइन में कदम नहीं रखा, उससे पहले उसके साथ चौदह लाख बंदों का जुड़ना एक बहुत बड़ी बात है।
बिल्कुल
तो मैं हर बार बोलता हूँ तेरे को कि भाई कि onpassive की जो फाउंडिंग मेंबर्स की जो कम्युनिटी है वो भी बहुत स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी है onpassive के पास, और onpassive की जो खुद की टेक्निकल टीम है वो भी onpassive की बहुत ही ज़बरदस्त टेक्निकल टीम है onpassive के पास।
बिल्कुल बड़ी बात है।
और सबसे बड़ी बात है रिंकू, onpassive जो भी कुछ करेगा वो लीगल तरीके से करेगा, कि मतलब onpassive में लीगलिटी है, समझ रहे?
जी जी।
जो भी फाउंडिंग मेंबर्स के खाते में विड्रॉल आएगा, ठीक है, वो हंड्रेड परसेंट लीगल तरीके से आएगा। उसको उस जो भी पैसा आएगा वो आने वाले भविष्य में यदि वो टैक्स के उसमें दायरे में आता है तो उसको टैक्स भी पे करना पड़ेगा। मतलब मेरे कहने का मतलब यह है कि जो भी पैसा आएगा प्रॉपर एक नंबर का पैसा फाउंडिंग मेंबर्स के खाते में आएगा। सबसे बड़ी बात यह है, company company time to time webinar seminar create करती रहती है, फाउंडिंग मेंबर्स को सारी बातों का पता चलता रहता है। और इसके अलावा कंपनी का खुद का डेटा सेंटर भी आने वाला है, समझ रहे?
अच्छा।
कंपनी का खुद का डेटा सेंटर होगा, कंपनी का खुद का पेमेंट का प्रोसेसर होगा, मतलब सारी की सारी चीजें हैं ना, एक प्रॉपर तरीके से जो प्लानिंग है वो onpassive ने अपने लिए बना ली है। जो रिंकू अब देख अपकमिंग जो अपना आने वाला जो फ्यूचर है, जो भविष्य है, जो अपन देखेंगे आने वाले टाइम पे, वो शायद यदि इसी तरीके से onpassive चलता रहा और onpassive के जो प्लानिंग जो onpassive ने बताई है फाउंडिंग मेंबर्स को और जो लोग अपन लोग देख रहे हैं, यदि उसी तरीके से चलता रहा ना onpassive, तो मेरे भाई एक बहुत बड़ी चीज अपन आने वाले समय में देख सकते हैं, ठीक है।
ठीक है। ठीक है।
हाँ, तो यही बात है कि रिंकू अपने प्रोडक्ट में दम होना चाहिए। मेन बात तो यह है, यदि जैसे Oconnect अब न्यू रिलीज आएगा, ठीक है, यदि इसका थोड़ा सा बढ़िया Oconnect हुआ, मतलब लोगों को पसंद आया, तो वेल ऑब्वियस यूजर्स अपने आप जुड़ेंगे उन पैसे के साथ और कहीं ना कहीं Traffic जनरेट भी होगा।
हाँ मतलब कुल मिला के अब ये है कि नेक्स्ट वीक ही पता लगेगा।
बिल्कुल रिंकू, जो भी कुछ पता चलेगा ना वो नेक्स्ट वीक में पता चलेगा कि कैसा क्या Oconnect है। और नेक्स्ट वीक के बारे में ही नहीं, onpassive का जैसे मिस्टर ऐश्वर्या ने बोला कि हमारे पास ब्लॉकचेन से रिलेटेड प्रोडक्ट भी आने वाले हैं, मतलब ब्लॉकचेन और एआई से रिलेटेड प्रोडक्ट भी onpassive के आने वाले हैं।
हाँ।
तो ये भी बहुत बड़ी बात है कि यार ब्लॉकचेन पे किसी प्रोडक्ट को बनाना और उसमें एआई फीचर्स डालना, ये भी एक तरीके की बहुत बड़ी बात है। onpassive इस पे भी कहीं ना कहीं काम कर रहा है, ठीक है? तो अपकमिंग डेज़ में देखते हैं रिंकू भाई क्या होता है, क्या नहीं होता। मतलब जो अभी onpassive जो भी कुछ कर रहा है ना, जितनी भी प्लानिंग onpassive की चल रही है, सारी की सारी प्लानिंग कहीं ना कहीं Traffic जनरेशन को लेकर चल रही है। मतलब ज़्यादा से ज़्यादा Traffic को जनरेट किया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग onpassive के साथ जुड़ सके।
जुड़ सकते
अभी दो तीन फीचर्स जैसे Oconnect के बारे में बताया, एक तो फ़ाइल शेयरिंग वाला फीचर्स बताया, एक लैंग्वेज ट्रांसलेशन वाला फीचर्स बताया।
जी।
हालाँकि दो तीन फीचर्स के बारे में बातें नहीं हुई, जो मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर्स है Oconnect के। एक तो मूक बधिर वाला फीचर्स था, मैंने तेरे को बताया था।
जी।
एक नॉइस कैंसिलेशन वाला फीचर्स था Oconnect में। उन फीचर्स के बारे में अभी कोई भी बात नहीं हुई। देखते हैं जब न्यू वर्जन जब आता है उसमें ये फीचर्स दिखते हैं या नहीं दिखते। बट यही है, अभी थोड़ा सा वेट और कर, एक हफ़्ता और वेट करके देख, एक हफ़्ता में क्या होता है क्या नहीं होता।
हाँ हाँ बिल्कुल।
मेन मुद्दे वाली बात है, अब मेरे को नहीं लगता कि कंपनी आप इस डेट को एक्सटेंड करेगी क्या, समझ रहे?
हाँ वो तो नेक्स्ट वीक नेक्स्ट वीक सारा निचोड़ हो जाएगा एक तरह करीब करीब।
हाँ नेक्स्ट वीक में जो भी onpassive का पूरा निचोड़ है वो सारा का सारा निचोड़ शायद देखने को मिल सकता है कि onpassive क्या कर रहा है और आने वाले भविष्य में onpassive क्या करने वाला है।
क्या करेगा?
जिस दिन रिंकू इसका न्यू रिलीज़ आएगा ना, उस दिन तू देख लेना, उस दिन तेरे को पता लग जाएगा कि onpassive में कितनी पावर है।
ठीक है।
यदि Oconnect में दम है, ठीक है, यदि इसकी सराहना की जा रही है, यदि पब्लिक इसको पसंद कर रही है, फाउंडिंग मेंबर्स की बात नहीं कर रहा, तू और मैं तो उस प्रोडक्ट को पसंद करेंगे ही करेंगे, समझ रहे है?
जी।
क्योंकि तेरा और मेरा तो पैसा लगा हुआ है मेरे भाई। यदि तीसरे बंदे को यदि वो प्रोडक्ट समझ में आता है, यदि वो उसकी तारीफ़ करता है, यदि उसकी सराहना करता है कि हाँ प्रोडक्ट में दम है, तो मैं लिंक को तेरे को लिटरली बोल रहा हूँ, onpassive को आगे जाने से कोई नहीं रोक सकता मेरे भाई, ठीक है?
हाँ हाँ।
तो लेट्स सी, थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं, Oconnect को आ जाने दे एक बार, अच्छे प्रॉपर तरीके से Oconnect को आ जाने दे, उसके बाद देखते हैं कंपनी की क्या प्लानिंग है, क्या प्लानिंग नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल कोई नहीं रोक सकता।
तो बेफिक्र रहे, बिंदास रहे।
चलो।
अभी तक onpassive जितना भी कुछ चल रहा है ना, वो सब कुछ प्रॉपर तरीके से चल रहा है। बस तो मिस्टर ऐश मुफारा को फॉलो कर, इसके अलावा किसी को भी फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ब्रदर?
ठीक है भाई।
onpassive, onpassive जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा।
जिंदाबाद। रहेगा। ओके भाई।
Okay brother.